Hello friends, good morning, welcome back. मैं Abhilash सिसोदिया। सो, आज हम एक बहुत ही नए टॉपिक के साथ आए हैं और मेरे हिसाब से वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है। How to score 95 percentage in your examination, in your schools, college, anywhere. तो अगर आप सबको 95 परसेंट लाने हैं तो लोगों को लगता है, हमारे parents, हमारे teachers वगैरह बोलते हैं कि हमें पढ़ना चाहिए। जो लोग 95 परसेंट लाते हैं वो दिन रात पढ़ते हैं और बिल्कुल डूबे रहते हैं पढ़ाई में। हम लोगों को हमेशा से यही लगता था। अब ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि स्कूल्स में वैसे तो मैं एवरेज था, लेकिन जब मैंने कॉलेज में अपने अच्छा परफॉर्म करना शुरू किया, मेरी 92 93 परसेंट आना शुरू हो गई थी। तो मैं आप लोगों के साथ कोई ऐसी कोई बात नहीं बताने वाला जो कि ऐसे ही है, मतलब जिसका कोई फैक्ट ही नहीं है। तो मैं आपसे बस वही बात बताऊंगा जो मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है कि मैंने अपनी इतनी अच्छी परसेंटेज कैसे लाई। तो मैं आपको वो बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा। अब हमें अगर 95 परसेंट score करना है तो उसके लिए हमें पढ़ना पड़ता है। बिल्कुल कितना पढ़ना पड़ता है, कितना नहीं पढ़ना पड़ता, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है हमें क्या पढ़ना है ये जानने से ज़्यादा ज़रूरी है कि हमें क्या नहीं पढ़ना है। कई बार हम लोग ऐसी चीज़ें पढ़ने में अपना टाइम वेस्ट कर देते हैं जो चीज़ आउट ऑफ सिलेबस है, जो चीज़ नहीं आनी है, या फिर जो चीज़ ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं और नई चीज़ों पे हम फोकस नहीं कर पाते हैं। ठीक है, तो इसका सबसे बेस्ट आपको मैं आइडिया देता हूँ कि आपको करना क्या है। आपको होमवर्क, सब कहते हैं सर होमवर्क में क्या है, लेकिन होमवर्क छोटी मोटी चीज़ नहीं होती। होमवर्क एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है जिसकी वजह से आपकी परसेंटेज बनते हैं। हमें हमारे होमवर्क को मिस कभी नहीं करना चाहिए। जिस तरह हम सुबह सो के उठते हैं, ब्रश करते हैं, नहाते हैं, ब्रेकफास्ट करते हैं, उसी तरह आप अपने जो ये आपका होमवर्क होता है इसको एक आदत बना लीजिए। ठीक है, तो मैं आपको गारंटीड लिख के दे सकता हूँ आपकी परसेंट कम कैसे, आपकी परसेंट कम नहीं होगी। अब वो कैसे होगा मैं आपको बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, आप एक दिन में कोई भी सब्जेक्ट के, जैसे कि मैं इंग्लिश की, सोशल की ले लेता हूँ। सोशल की मैं इंग्लिश, सोशल में मैं पांच क्वेश्चंस लर्न करता हूँ डेली बेसिस पे। ठीक है, और पांच क्वेश्चन डेली बेसिस पे मैथ्स के भी मैं सॉल्व करता हूँ। ठीक है, अगर मैं एक दिन में सोशल के फाइव क्वेश्चंस कर रहा हूँ, ठीक है, तो मैं एक महीने में सोशल के कितने क्वेश्चंस कर लूँगा? वन फिफ्टी अराउंड कर लूँगा ना।
यानी कि मैं एक महीने में डेढ़ सौ क्वेश्चंस लर्न कर सकता हूँ, सिर्फ एक दिन में पाँच क्वेश्चंस करने के दम पर। तो समझ रहे हैं आप, एक आपकी आदत आपको कहाँ पहुँचा देगी। और आप डेली बेसिस पे पाँच क्वेश्चंस भी अगर आप रिवाइज कर रहे हो, प्रैक्टिस कर रहे हो मैथ्स के, तो वो आपका 150 क्वेश्चंस बन जाएंगे। लेकिन बशर्ते ये है आपको एक भी दिन स्केप नहीं करना है, आपको पर डे उसको सॉल्व करना है, एक भी दिन आप इसको नहीं मक्कारी दे सकते, ठीक है। और बहुत से लोगों की आदत ये होती है कि वो चीज़ों को भूलते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ चीज़ों को लर्न करने का सही तरीका क्या होता है। हम जब भी कभी कुछ चीज़ लर्न करते हैं तो अपनी आंखों से लर्न करते हैं। हमें लर्न ऐसे करना चाहिए कि हमें चीज़ों को विजुअलाइज करना चाहिए, उसको समझना चाहिए, उसको फील करना चाहिए। आपके साथ और मेरे साथ ऐसा होता है कि हमें बचपन की कोई बात है जो आज तक याद है, और कल परसों की कोई बात थी जो मुझे भूल गया हूँ। कल ही की बात ले लीजिए, कुछ ऐसी चीज़ हुई जो मैं भूल गया, लेकिन मुझे दस साल पर पुरानी बात याद होगी। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमारे पास दो तरह के मेमोरीज होती हैं। एक हमारी सबकॉन्शियस मेमोरी होती है जिसमें वो चीज़ जाके स्टोर हो जाती है। जैसे कि हम बाइक चलाते हैं या साइकिल चलाते हैं तो हम दिमाग तो नहीं लगाते ना कि हमें ऐसे हैंडल कंट्रोल करना है, ऐसे ब्रेक मारना है, पैडल मारना है, साइकिल को ऐसे बैलेंस करना है। ये सब कुछ अपने आप होता है क्योंकि वो चीज़ हमारी सबकॉन्शियस माइंड में सेट हो चुका है। उसी तरह जो ये हमारी पढ़ाई है सेम टू सेम ऐसे ही है। अगर हम उसको, जैसे कि हम देखें ये ट्री है, हम सिर्फ ये पढ़ रहे हैं दिस इज़ अ ट्री, लेकिन जब हम उसको फील करेंगे, उसकी लीव्स को देखेंगे, उसकी ब्रांचेस को देखेंगे, उसकी रूट्स को, उसके बारे में सोचेंगे और उसको और विजुअलाइज गहराई से अगर हम उसको देखेंगे तो वो जो ट्री है वो हमारे दिमाग में एकदम उतर जाएगा। ट्री एक एग्जाम्पल है। मैं आपको इसी बेसिस पे बताना चाहता हूँ कि अगर आप कोई भी क्वेश्चन आंसर याद करते हो आपको उसको विजुअलाइज करना चाहिए, उसको आपको समझना चाहिए और उसको आप उसे आप अपनी कोई पर्सनल चीज़ से कनेक्ट करना चाहिए। तो क्या होगा, आप आंसर याद रहे ना रहे, लेकिन आपको जो आपके साथ इंसिडेंस हो चुका है वो ज़रूर याद रहेगा, ठीक है। तो इसकी वजह से आप अपने क्वेश्चंस आंसर्स को लर्न कर पाएंगे। लर्न हमेशा आपको, जैसे कि मैंने अभी कोई चीज़ लर्न की है तो उसको आप जस्ट एक घंटे बाद फिर रिवीजन कीजिए, फिर वही चीज़ आपको एक दिन के बाद रिवीजन करनी है, वही चैप्टर आपको एक वीक के बाद रिवाइज करना है, फिर वही चैप्टर आपको एक मंथ के बाद रिवाइज करना है, एंड देन वही चैप्टर आपको थ्री मंथ्स के बाद रिवाइज करना है। आई एम श्योर वो चैप्टर जो आपने लर्न किया है, अगर ये प्रोसेस आपने हर चीज़ में अप्लाई कर दी ना, मैं आपको गारंटेड दे रहा हूँ आप लाइफ में कभी कोई चीज़ नहीं भूल सकते। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो एक बार पढ़ लेते हैं चीज़ को, उनको वो कभी नहीं भूलते। जैसे हमारे स्वामी विवेकानंद है, मैं ऐसे बड़े बड़े लोगों की बात कर रहा हूँ, लेकिन वो क्या करते थे, वो कभी भी कुछ चीज़ पढ़ते थे तो उसको अपने सबकॉन्शियस दिमाग में उतार लेते थे। यानी कि वो किसी भी चीज़ को अपनी किसी पुरानी इंसिडेंट से, घटना से जोड़ लेते थे। तो उनको वो चीज़ याद तो नहीं रहती थी, लेकिन उनको अपना वो जो इंसिडेंट्स है जो उनके साथ हो चुका है उससे वो किसी आंसर को रिलेट कर देते थे, तो इस वजह से उनको वो याद रह जाता था जो उन्होंने अभी पढ़ा है। तो इस तरह के बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिसकी वजह से हम लोग आ, अपनी मेमोरीज़ को बढ़ा सकते हैं और अच्छा लर्न कर सकते हैं। और सबसे चीज़ ज़रूरी है, हमें एक टाइम टेबल होता है वो फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। बगैर टाइम टेबल के कुछ नहीं होता और कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है। बगैर कंसिस्टेंसी के भी आप लोग अचीव नहीं कर सकते 95 percent. अगर मैंने आपसे बोला है कि अगर आपको, मैं ये नहीं बोलता आपको सुबह पढ़ना है पाँच दो घंटे, रात में दो घंटे देना है, दोपहर में दो घंटे देना है, ऐसा मैं आपसे कुछ नहीं बोलूँगा। आपको जितना टाइम लगता है आपको फाइव क्वेश्चंस लर्न करने में, जितना भी टाइम लगता है आप उतना दीजिए, भले वो आपको आधा घंटा लगे या एक घंटा लगे या दस मिनट लगे, लेकिन वो जो आप फाइव क्वेश्चंस लर्न कर रहे हैं वो आपका पूरा बेस्ट होना चाहिए। आई I mean mean, उस समय ना आप खेल रहे हो, ना आप कुछ और सोच रहे हो, ना टीवी देख रहे हो। जब आप पढ़ रहे हो, या I mean आप एक घंटा अगर आप ट्वेंटी फोर आवर में से अगर वन आवर भी अगर आप एक घंटा भी दे रहे हो ना, तो वो प्योर पूरा दीजिए, ठीक है ना। उसके बाद आपको जो मर्जी है वो कीजिए, ठीक है। तो अगर आपने वो मैंने आपको जो रूल बताया है उसके अकॉर्डिंग अगर आप चले तो मैं आपको गारंटेड दे सकता हूँ आपकी अच्छी परसेंट बनने से कोई नहीं रोक सकता। और ऐसा मैंने भी फॉलो किया है। और जौन से सब्जेक्ट्स मान लीजिए आपको टफ लगते हैं, जैसे मैथ्स मुझे टफ लगता है, तो आपको वो सबसे एंड में नहीं करना, सबसे स्टार्टिंग में करना है। बहुत अच्छा तरीका, जैसे कि एक लियोनार्डो दा विंची एक बहुत बड़े जीनियस पर्सन माने जाते हैं और उनकी खासियत ये है वो वर्ल्ड क्लास पर्सन है। वो इसलिए क्योंकि वो एक साथ बहुत सारे ऑक्यूपेशन से उसमें एक्सपर्ट थे, पेंटिंग में, ड्राइंग में, मैथमेटिक्स में, एटोनॉमी में, और आर्किटेक्चर बहुत अच्छे थे और दोनों हाथों से लिख सकते थे। ये तो कुछ भी नहीं है, उनके उनके पास बहुत सारे टैलेंट्स थे। वो म्यूज़िक भी बहुत अच्छा गाते थे। तो एक बंदे में, एक इंसान में इतनी सारी खूबियाँ कैसे हो सकती हैं? इसका आंसर ये है कि उनको हर चीज़ में इंटरेस्ट था। उनको हर चीज़ में, उनको हर चीज़ जानने की बड़ी क्यूरियोसिटी रहती थी कि ये कैसे होता है, मुझे वो कैसे करना है, वो कैसे चला। जैसे फ़ैन को देख रहे हैं तो वो सोचते हैं कि फ़ैन कैसे चलता है, इसके पीछे का मैकेनिज्म क्या है। ये सोफ़ा देख रहे हैं तो ये देखें ये सोफ़ा कैसे बना है, इसमें क्या यूज़ हुआ है। उनको हर चीज़ जानने की बड़ी क्यूरियोसिटी रहती थी। तो सबसे बड़ा रीज़न यही है उनका। तो वो क्या करते थे, हर अपने काम को ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स का डिवीजन देते थे और अपने आप से डिसाइड करते थे। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं मैथ्स लेके बैठा हूँ तो मैं अपने आप से डिसाइड करूँगा मुझे मैथ्स को कम से कम पाँच मिनट पढ़ना है। आई I mean mean, पाँच मिनट के पहले मैं मैथ्स करने से नहीं उठूँगा। तो जब आप फाइव मिनट्स देते हो प्योर, तो आपने कंफर्म कर लिया मैं फाइव मिनट से पहले नहीं उठूँगा।
फिर आपको फाइव मिनट्स और लगते हैं ताकि आपका जो सब्जेक्ट है उससे कनेक्शन बने। फाइव मिनट्स तो आपने डिसाइड किया कि मैं फाइव मिनट से पहले उठूंगा नहीं, जैसे ही आपने फाइव मिनट्स किए तो आपको फाइव मिनट्स और लगेंगे ताकि आपका कनेक्शन बन जाए उस पर्टिकुलर चैप्टर से या क्वेश्चन से। जब दस मिनट हो जाते हैं उसके बाद आप थोड़े कनेक्टेड हो जाते हैं, फिर आपका एक आध आंसर आने लगता है, थोड़ा सा आपका आप कह सकते हैं पाँच परसेंट इंटरेस्ट क्रिएट हो जाता है। फिर उसके बाद आपको टेन मिनट्स और पढ़ना है। ये रूल आपको हर चीज़ में अप्लाई करना है, भले वो इंग्लिश हो, सोशल हो, टफ चीज़ क्यों ना हो, संस्कृत क्यों ना हो, तो आपको उसमें सोचना है मुझे पाँच मिनट के पहले उठना ही नहीं है। जब आपने पढ़ना शुरू किया, लर्न करना शुरू किया, उसके बाद आपको फाइव मिनट्स और लगेंगे उससे कनेक्शन बनाने में, और उसके बाद जब आपका कनेक्शन बन जाएगा फिर आपको टेन मिनट्स और देना है। उसकी मदद से आप हर चीज़ पे ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स दे सकते हैं। वो कुछ भी हो सकता है, भले वो पढ़ाई हो सकती है, कोई आपका म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट हो सकता है जिसको आपको सीखने का मन है, या कोई ऐसा आर्ट है जैसे ड्राइंग है, पेंटिंग है, डांस है, आप कोई सी भी चीज़ ये ट्वेंटी मिनट रूल के अकॉर्डिंग कुछ कर सकते हैं और सीख भी सकते हैं। सो थैंक यू. अगर वीडियो पसंद आए तो आप प्लीज़ मुझे लाइक कीजिएगा और इस तरह के वीडियोस मैं लेते आऊँगा आपके लिए। Thank you so much.